नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं beegroo Music Series। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आप लोगों को DB के बारे में बताऊंगा। ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। देखो, मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि मैं आप लोगों को ज़्यादा टेक्निकल की तरफ ना खींचूँ, ठीक है। तो आज भी मैं सिंपल और सोबर लैंग्वेज में मैं आप लोगों को समझाऊँगा कि DB का DB क्या होता है, ठीक है। जैसे हम पानी को लीटर में मापते हैं, ठीक है, डिस्टेंस को हम किलोमीटर में मापते हैं, वज़न को हम केजी में मापते हैं, वैसे ही साउंड को हम DB में मापते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, साउंड जो होता है वो हमारा वेव्स में ट्रैवल करता है, ठीक है। अब DB क्या होता है, एक ध्वनि की तीव्रता। अब मैं आपको समझाता हूँ कि हमारी आवाज़ कितनी दूर तक गई, तो ये चीज़ हमारी DB में मापी जाती है। अभी मैं आप लोगों को समझाता हूँ, देख एक बार देख लेना कि ये जैसे अभी मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ये हमारा स्पीकर है। ये मैं अभी आप लोगों को स्पीकर बना के दिखा देता हूँ। तो अभी जो कोई भी मतलब इसके अंदर से फ्रिक्वेंसी निकलेगी तो वो हमारी वेव्स में ट्रैवल करती है। ये चीज़ ये ऐसे काम करती है, ठीक है। तो इसको मापने के लिए हम हमेशा हम इसको हमेशा DB में मापते हैं। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। देखो दोस्तों, बिल्कुल सिंपल है, कोई इसमें मैं आप लोगों को कोई फॉर्मूले नहीं बता रहा, कोई कुछ नहीं बता रहा, मैं आपको सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ। जैसा कि आप लोगों ने अपनी लैंग्वेज में ही बात करें, जैसे अपने साउंड की तरफ हम जाते हैं तो उसमें हम लोग बात करते हैं कि तेरी तेरी गाड़ी भाई कितने आर एम एस पे कितने DB निकालती है। वो यही मतलब होता है कि तेरी कितने आर एम एस पे कितनी आवाज़ कर सकती है तेरी गाड़ी, कितनी बेस निकाल सकती है, ये कितनी वोकल निकाल सकती है, DB उसी के अंदर आती है। तो अब हम DB को भी एक ग्राफ के ज़रिए देखते हैं कि जो हमारी DB है वो ग्राफ के ज़रिए कैसे पता लगेगी हमें। तो मान लो ये हमारा एक ग्राफ मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। ये जो एक हमने फ्रिक्वेंसी मान लो इसको कि ये एक फ्रिक्वेंसी है, ये हमारी साठ हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी इसको मान के चलो आप, ठीक है। अब जो ये है ये हमारी सत्तर DB तक है ये मान लो, ठीक है। अब हमने क्या किया, थोड़ी सी वॉल्यूम और ज़्यादा कर दी इसकी, मैं अभी दिखा देता हूँ आपको। इसकी वॉल्यूम हमने थोड़ी सी और ज़्यादा कर दी तो इसका ग्राफ थोड़ा सा और ऊपर उठ गया, ठीक है। जैसे जैसे अभी वॉल्यूम की है मैंने, इसका ग्राफ थोड़ा सा और ऊपर उठ गया और ये हमारा जाएगा नाइन्टी DB, ठीक है। और अभी हमने थोड़ी सी वॉल्यूम और की, मैं अभी दिखा देता हूँ आप लोगों को, थोड़ी सी वॉल्यूम और करते हैं अगर जो हम, तो इसका ग्राफ हमारा जो जाएगा और ऊंचा बन जाएगा। ये हो गया हमारा हंड्रेड DB. जैसे कि आप ये ग्राफ देख रहे हो ना, इसको एक एरिया मान लो अपना, ठीक है। जैसे जैसे आप आवाज़ बढ़ाते जा रहे हो ये एरिया कवर करता जा रहा है, उस एरिया तक अपनी साउंड को पहुंचा रहा है ये, तो वो चीज़ ऐसे ही DB में मापा जाता है इस चीज़ को। बाकी कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे हम और चीज़ों को मापने के लिए जैसे वज़न को किलो में मापते हैं, केजी में मापते हैं, रास्ते को जो डिस्टेंस है हमारा वो किलोमीटर में मापा जाता है, पानी को लीटर में मापते हैं, लिक्विड को, तो ऐसे ही इसको मापा जाता है। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को ये सब कुछ समझ में आ गया होगा, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि काफ़ी सारे भाई मुझसे पूछते रहते थे कि भाई ये DB वाला क्या चक्कर होता है, DB वाला क्या चक्कर होता है। तो DB वाला यही चक्कर होता है भाई, कोई वो नहीं होता, हम साउंड को DB में मापते हैं बस, और कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना। जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ, बाय बाय।